बात करते हैं कुम्ब लगन की पहले ये समझते हैं कि कुम्ब लगन वालों की समस्या क्या होती है कुम्ब लगन वालों को शुरुआती जीवन में काफी संघर्ष करना पड़ता है और उसका एक बड़ा कारण ये भी है कि जीवन में करियर के बहुत सारे चुनाव करते हैं ये कभी सोचते हैं इस छेतर में जाएं, कभी सोचते हैं उस छेतर में जाएं तो करियर को लेके शुरुआती जीवन में इनको बहुत संघर्ष करना पड़ता है और कुम्भ लगनवालों को जो जीवन साथी मिलता है वैसे तो सपोर्टिव होता है उनका सपोर्ट करता है उनकी सहायता करता है लेकिन इनका जीवन साथी पूरी तरह से विपरीत स्वभाव का होता है अगर ये शोशल होते हैं तो इनका जीवन साथी एंटी शोशल होता है और अगर ये संभल कर बोलना जानते हैं तो इनका जीवन साथी अच्छी तरह से बात नहीं करता है यानि इनके स्वभाव के पूरी तरह से विपरीत जीवन साथी मिलता है जिसके साथ इनको जीवन में adjustment करना पड़ता है कुम्ब लगन वालों को जीवन में अकेला पन और अवसाद isolation और depression जल्दी घेर लेता है अक्सर अकेले पन के और depression के शिकार हो जाते हैं कुम्ब लगन के लोग कारण ये होता है कि बाहर से चीजें चमकदार दिखाई देती है लेकिन अंदर से ये अकेले होते हैं और जादा तर इनके पास support नहीं होता है किस तरह की पूजा इनके जीवन को बदल सकती है अगर आपका लगन कुम्ब लगन है तो आपको ध्यान जरूर करना चाहिए आपको थोड़ा समय मेडिटेशन में लगाना चाहिए और अगर थोड़ा समय आप सामान ने पूजा उपासना में भी लगाएं सामान ने पूजा उपासना भी थोड़े समय के लिए करें तो वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा सुबह के समय अरली मौर्निंग जितना सुबह आप पूजा करेंगे या जितना सुबह उठकर के आप ध्यान करेंगे उतना ही जादा आपके लिए लाबकारी होगा प्रातह काल की पूजा और प्रातह काल का ध्यान इनके लिए हमेशा लाबकारी होता है तो अगर कुम्भ लगन के लोग थोड़ा समय मेडिटेशन पे लगाएं इश्वर के मार्ग पर चलें और पूजा उपासना में लापरवाही नहीं करें तो एक मात्र ये छोटी सी पूजा उनके जीवन को बदल सकती है